शिवरात्रि के दिन उपवास तो सभी रखते हैं, shivratri ki thali तो कुछ अलग ही होती है। तो आज मैं आपके साथ ये शेयर करूंगी। तो शिवरात्रि के दिन अगर उपवास रखा तो हम ये शकरकंद तो ज़रूर खाएंगे। तो आज हम इसी शकरकंद की मदद से बहुत सारी चीज़ें बनाएंगे। तो चलिए देखते हैं, आइए मेरे साथ मेरे किचन में। तो ये सबसे पहले मैं शकरकंद का यूज़ करके शकरकंद और साबूदाना की खिचड़ी बना रही हूँ। तो शकरकंद को मैंने अच्छे से छील लिया है और छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर उसको अच्छे से धोकर रेडी कर लिया है। ये सिंगदाना को मैंने मिक्सर में कोर्सली ग्राइंड कर लिया है। इसको हम ऐसे पल्स मोड पे चला चला के ग्राइंड कर लेंगे क्योंकि उसका हमें बारीक पाउडर नहीं बनाना है। कढ़ाई में तेल को गरम करने रख दिया है। अब उसमें ज़ीरा डालकर अच्छे से तड़कने देंगे। ये बारीक चॉप की हुई हरी मिर्च है, इसको भी डाल के थोड़ी देर भूनेंगे और ये दरदरा पिसा हुआ सिंगदाना ऐड करेंगे। इन सबको तीन से चार मिनट तक मध्यम आंच पर भूनेंगे। अब यहाँ पे दालचीनी और लौंग का पाउडर डाल लेते हैं, इससे खिचड़ी का स्वाद बहुत बढ़ जाएगा। अब शकरकंद को ऐड कर देंगे और एक ग्लास जितना पानी ऐड कर देंगे। सब कुछ अच्छे से मिलाकर स्वाद अनुसार सेंधा नमक डालेंगे। उपवास के दिन जो भी खाना बनाते हैं उसमें सेंधा नमक का ही उपयोग करना चाहिए। मध्यम आंच पर ढककर इसको दस से पंद्रह मिनट तक पकने देंगे। दस मिनट हो चुके हैं तो हम चेक कर लेते हैं। शकरकंद अच्छी तरह से पक गए हैं। अब हम इस स्टेज पर साबूदाना को ऐड करेंगे, जिसको मैंने दो घंटे तक पानी में भिगो के रखा था। अच्छे से पानी में भिगो के रखा था तो साबूदाना एकदम नरम हो चुका है। तो इसको यहाँ पे ऐड कर कर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब धीमी आंच पर दस से पंद्रह मिनट तक खिचड़ी को पकने देंगे। दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं तो देख लेते हैं हमारी खिचड़ी बनकर एकदम अच्छे से तैयार हो चुकी है। तो इसको ढककर साइड में रखते हैं। अब दूसरी चीज़ हम बनाने जा रहे हैं शकरकंद का शीरा। उपवास की थाली में मिठाई तो होनी ही चाहिए। तो चलिए ये शीरा बनाने के लिए यहाँ पे शकरकंद को मैंने छील लिया है और उसको पानी में अच्छे से धोकर कुकर में बॉईल करने रख देंगे। इसको कुकर में बॉईल करने के लिए यहाँ पे मैं तीन से चार सीटी लगा लूँगी। शकरकंद बॉईल होके तैयार हो जाए तब तक हम यहाँ पे रोटी बनाने के लिए आटा गूंथ लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये राजगिरा का आटा लिया है और उसमें दो आलू लेकर अच्छे से ग्रेट कर लिए हैं।
आलू डालने से हमारी रोटी एकदम सॉफ्ट बनेगी और पानी भी बहुत ज़्यादा ऐड करना नहीं पड़ेगा। तो इसको अच्छे से मसल मसल कर थोड़ा सा ही पानी डालकर आटा गूंथ लेंगे और हाथों में घी लगाकर उसको अच्छे से फिर से मसल लेंगे। तो ये देखिए, रोटी बनाने के लिए आटा रेडी हो चुका है। उसके पेंडे बनाकर रख देते हैं, बाद में इसकी रोटी बना लेंगे। शकरकंद को उबालने रखा था, वो कुकर ठंडा हो चुका है और ये देखिए शकरकंद भी अच्छे से हमारा पककर रेडी हो चुका है। इसको मैशर की मदद से मैश कर लेंगे। इसको अच्छे से मैश करना है ताकि उसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहे। जितना शकरकंद का पल्प है उसे थोड़ा सा कम गुड़ लेंगे या अपने स्वाद के हिसाब से आप गुड़ ले सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा मीठा चाहिए तो थोड़ा ज़्यादा ले लीजिए, कम मीठा चाहिए तो कम ले लीजिए। गुड़ को चाकू की मदद से एकदम बारीक काट लिया है। अब एक कढ़ाई में हम घी लेंगे, तो घी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे और फिर उसमें गुड़ ऐड कर लेंगे और अच्छे से मिलाएंगे। गैस की आंच को मध्यम रखना है। गुड़ पिघलने में दो से तीन मिनट लगेंगे। यहाँ पे हमें चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ गुड़ अच्छे से पिघल जाना चाहिए। आप देख सकते हैं गुड़ पिघल के उसमें एकदम सफ़ेद सफ़ेद झाग आ रहा है। तो इस स्टेज पर हम ये हमारा शकरकंद का जो पल्प रेडी किया है उसको ऐड कर देंगे और उसको अच्छे से गुड़ के साथ मिक्स करेंगे। गैस की आंच को एकदम बंद कर दिया है ताकि गुड़ ज़्यादा पककर चाशनी ना बन जाए। अगर वो ज़्यादा पक गया तो हमारा शीरा एकदम नरम नहीं बनेगा, वो सख्त हो जाएगा। तो गुड़ और शकरकंद को एकदम अच्छे से मिलाने के बाद ये मैंने जायफल का पाउडर और इलायची का पाउडर ऐड कर दिया है और ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा शीरा बनकर एकदम अच्छे से रेडी हो चुका है। एक बार ये बनाकर ज़रूर खाना, ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है और हेल्दी भी बहुत होता है। तो फिर चलिए अब हम बनाते हैं आलू की सूखी सब्जी। इसके लिए कढ़ाई में मैंने तेल ले लिया है, इसमें ज़ीरा डालकर तड़कने दिया है और एकदम बारीक चॉप की हुई हरी मिर्च डाल ली है। फिर यहाँ पे मैंने कूटी हुई काली मिर्च डाल ली है और बहुत सारा कड़ी पत्ता भी डाल दिया है और अदरक का एक इंच का टुकड़ा लेकर उसको ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। अब ये सारी चीज़ों को अच्छे से भून कर कटा हुआ उबला आलू डाल लिया है। अब इसको सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और ऐसे ही थोड़ी देर भूनेंगे। अब ये मैं सेंधा नमक ऐड कर रही हूँ, उसको स्वाद के अनुसार ऐड करिएगा। आँच को थोड़ी तेज़ रखकर ऐसे ही आलू को हमें सेकना है। अब गैस की आंच को बंद करके हम यहाँ पे नींबू का रस ऐड कर लेंगे और उसको अच्छे से सब्ज़ी में मिला लेंगे। तो ये देखिए, हमारी बहुत ही स्वादिष्ट आलू की सूखी सब्ज़ी बनके रेडी हो चुकी है। अब हम रोटी बना लेते हैं। ये राजगरा की रोटी है। राजगरा खाने में बहुत ही पौष्टिक होता है और आटे में हमने उबला हुआ आलू मिलाया था तो रोटियां बहुत ही सॉफ्ट बनेगी। तो आप देख सकते हैं रोटी एकदम फूल कर तैयार हो चुकी है। तो उसके ऊपर घी लगा लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारी शिवरात्रि में खाने वाली एकदम स्पेशल और बहुत ही स्वादिष्ट थाली तैयार हो चुकी है। इसको हम अच्छे से परोस लेते हैं। रोटी, सब्ज़ी, शीरा, साबूदाना और शकरकंद की खिचड़ी, दही और केले की वेफर्स उसके साथ परोसी है, जिसका वीडियो मैं बाद में कभी शेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स, आज की मेरी रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताना। मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर करना और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर देना।